अमेरिका मा लगबग दरेक व्यक्ती ग्लास ना त्रण चतुर्थांश भाग जेटलो आइस नाखी ने पाणी पीवे छे हवे हुशों कवा आविशे हवे मुझे कैशे लोको ने कदाच नही गमे कारण के योगिक संस्क्रूती मा जो तमें योगी हो जो तमें अंत्रिक रूपान तरण ना मार्ग मा हो तो तमें तमारी सिस्टम ने रूपान तरित करवा मागो छो एक बिजाज परिमान निशक्ये तापर तो तमारे एज पाणी पीवे जोईए जेनू तापमान 4 के 5 डिगरी उपर कांतो नीचे होई जेम के आपनू सामन या शरीर नू तापमान 36 डिगरी सेंटिग्रेड जेटलू होई छे तो तमें कांतो 40 डिगरी कांतो 32 डिगरी सुधीना तापमान नू पाणी पीवे श्रेष्ट गणाए जो तमें विद्यार्थी हो तो तमें ग्नान मेडवा मागोचो तमें रूपांतरी थवा नथी मागता एटले के जो तमें फक्त ग्नान मेडवा मागोचो तो तमें 8 डिगरी ना अंतर सुधेनू पाणी पीशको एटले के 40 डिगरी औने 28 डिगरी जो तमें ग्रुहस्थ हो औने तमने कोई ग्णान के रुपान्तरण मा रस्थ ना होए औने तमें फक्त तमारा बाढ़को पतनी के पतिनी संभाड लेवा जिचता हो तो तमें 12 डिगरी उपर के नीचे ना अंतर सुधेनू पाणी पीशको छो तेना थी आगण कोई नीपन माटे फाइदा कारक ना थी आवात लोकोंने पसंद नहीं पड़े पने खूब महत्वा पुरुना चे के तमें जे कई ग्रहन करो ते शरीर ना तापमान नी आसपास होए इना थी वधू दूर ना होए कारण के शरीर ना तापमान थी गणू वधारे अलग पाणी के बीजो कोई पन पदार्थनू सेवन करवा थी शरीर नी अंदर ना पाणी ना वर्तन मा गड़ बड़ावी जाए चे हूँ जानू छूँ के आईसक्रीम खानारा लोको मारा पर बूमों पाड़ चे हूँ तो फक्त आदर्श स्थितियों बतावी रहो चूँ तमारा मा थी किटला लोको आदर्श सीमाओं मर हेवा मागे चे के तेना तरफ चीतन रहीन ज्यां सुधी संपः होए त्यां सुधी ये सीमाओं मर हेवुए सारी वाद चे जो तमने तरस न लागे तमें पाणी पीवो जण नहीं तो तमने कई नहीं थाए तमें ठीक रहे शो ये फक्त आमेरिका में हुचे के तमें मरी जशो जो तमें पाणी नहीं पीवो ये लोको आमस्ता पाणी नथी पीता ज्यारे तेमने तरस लागे त्यारे पाणी पीवे चे रण विस्तार मा पण फक्त अमेरिका माँच ठंडी आबो हवा मा पण लोको पाणीनी बोटल लेईने फरेचे अने सतत थोड़ु थोड़ु पाणी पीधा करेचे मार्केटिंगा जेवु थयु छे अने तेमने समझावा मा आविवु छे खूब पाणी पीवु जोईए जो खूब वदु मात्रमा पाणी पीवा मा आवे अने एपन थोड़ु थोड़ु करीने शरीर तेने शोशी लेचे अने सोडियम नुस्तर जे खणू नाजुक रिते संतुलीत होईचे ते घणू नीचे जतू रहेचे बाकीना शरीर पर प्रणसर थाएचे पने इटलू ध्यानमा नथी आवतू पन मगजमा सोडियम नुस्तर ओछू थवा थी सोजो आवी जाएचे तेनो और थे नथी कि तमारा मगजमा व्रुद्धी थे रेचे पन सोजो एक प्रकार नी बिमारी छे मगजमा पाणी वधारे प्रवेश्ये चे आने तेने संतुलीत राखवा मटे सोडियम नी उनप पूरी करे चे तो वधू मात्रामा पाणी तमारा मगजमा एक असंतुलन उभू कर शे मानसी का असंतुलन जरूराव शे जो तमें खूब पाणी पीओ एक जथे तो शरीर नकी करशे कि केटलू शोशू अने केटलू बार फेंकी देऊ पन जो तमें नाना गुटडा अखो दीवस पिदा करो तो शरीर जाने के छेतराई जशे जरूर याद करता वधू पाणी शोशे चे पन जो त्यारे तमें बे लीटर पाणी पी जाओ तो बद्धू कहीं तमारी सिस्टेम मा नथी जवानू जेटलू जरूरी छे तेटलू जशे अने बाकी नू बार निकड़ी जशे फक्त एक कारण थी पाणी पीवानी जरूर नथी के तमें मानोचो के सारी आदत छे ज्यारे तमने तरस लागे त्यारे पाणी पीवो बस एटली काड़ जी राखो के पूर्तू पीवो दस टका वधू पीवो तमारी जरूर याद करता थोड़ा गणा वधारे कप्स फक्त एटलू नक्की करवा के तमें ओछू न पीवो तमारी पास एक चोकस समय होई छे बिजीवार पाणी पीवा माटे औने कटो कटी पन ना सर जाए एज रिते जारे तमने पाणी नी जरूर होई छे औने तमें तरसे हाऊ छे औने तमें ना पीओ तो एट अमारी सिस्टम ने हानी पोचाड़ छे खास करीने रदय ने खूब हानी पोचे छे जारे जे पाणी नी जरूर याद छे ए सिस्टम मां ना होई मुझे आरे पाणे नी वाद करूछू, त्यारे फक्त पिवा ना पाणे नी वाद नाती, पन पाणी नी मात्रा खूब होए एवा भोजन नी पन वाद छे तमे जो फ़लोग हाऊँ छो, तो तेमा नेव टका पाणी होई छे शाक भाजी वगेरेमा लगबग सित्तेर टका जेटलू पाणी होई छे तमे जारे आहार ग्रहन करो छो, त्यारे तेमा पाणे नी मात्रा, तमार शरीर ना पाणे नी मात्रा जेटली होवी जरूरी छे तो तमें जेपन भोजन ग्रहन करो चो तेमा ओच्छाम ओच्छू सित्ते टका पाणी नुस्तर होवु जोईए आज कारण थी शाक भाजी आने फड़ो ए तमारा भोजन नेक भाग होवो जोईए जेती पाणी नी हाजरी रहे